आज हम बात कर रहे हैं IRFC की और साथ में हम बात करेंगे IRCTC की यह दोनों सरकारी कमपनिया लोगों को माला माल करने को तैयर हो चुकी है IRCTC ने पिछले दो बहुत ही जबर्दस रेटन दे दिया है अब करेक्शन के मोड में स्टॉक है और IRFC बिल्कुल अब उड़ने को तैयर है यहां से रॉकेट की गती से उड़ेगा इस्टॉक क्योंकि इसने जो अपना रिजल्ट पेस किया है वो बहुत ही जबर्दस है और उस रिजल्ट के दम पे इस्टॉक अब रुकेगा नहीं इस लेवल पे क्योंकि जिस तरह से कंपणी ने बड़े डिविडेंट की गोश्टना की है और जिस तरह से कंपणी ने अपनी परफॉर्मेंस को दिखाया है यह बास साबित करता है कि यह स्टॉक इस लेवल पे के बाद करेक्शन के मोड में आ चुका है और IRCTC की जो स्टॉक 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 के बाद में हमें खरीदने चाहिए स्टॉक या अभी खरीद लेने चाहिए क्योंकि स्टॉक स्टॉक के बाद में काफी चोटी प्राइज हो जाएगी स्टॉक की तो क्या वहां से बड़ी त सबसे पहले हम IRFC की बात करेंगे फ्रेंट्स यानि इंडियान रेलवे फाइनस कॉर्पोरेशन लिमिटेड श्टॉक ओपन हुआ 22.85 पर हाई है आज की 24 की लो है 22.75 का तो काफी अच्छा है इस्टॉक ने आज परदसन किया है अगर हम इसके वॉलिम को एनालिस करें तो वन विक पहले भी 1 क्रोड का ही वॉलिम हा था लेकिन आज सान्धार 4 क्रोड का वॉलिम था तो वॉलिम लगबग दूगणा हो चुका है और इसके पीछे वज़ए है इसका सांदार रिजल्ट कमपणी ने जो अपना रिजल्ट बेज किया वो बहुत दमदार है कमपणी ने टोटल अपना जो प्रॉफिट दिखाया वो है 4,416.13 क्रोड पीज का जो करीब 38.34 परसें जादा है पिछले साल सेम कौटर से पिछले साल सेम कौटर में इनका जो रि देखने को मिला है हमें साथ में कंपणी ने अपनी प्रॉफिट को बाटने का ऐलान किया यानि हमें डिजल्ट देने की उन्होंने गोष्णा किये तो वो करीब 1,372.19 कोड पीज का डिजल्ट देने जा रही यानि करीब अपनी जो profit है उसमें से वो 31.07% की dividend देने जा रहे है तो company जो भी अपना profit हो रहा है वो अपने shareholder के साथ में बाट रहे है तो इससे एक बास समझ में आ रही है कि आने वाले समय में कुछ सालों में हम अपने dividend से ही माला माल हो सकते तो ऐसी company में तो हमें निवेस करके रखना ही चीए यह हमें आगे जाके बहुत अच्छा return दे सकता है काफी प्रदसन अच्छा लग रहा है company ने जो अपनी AGM होई है उसमें जो Mr. Benerji ने कहा है कि जो हमारा जो annual displacement है उसमें करीब 70,471.96 क्रोड से बढ़कर करीब 1,4,369 क्रोड पर पहुच गया तो काफी ज़्यादा हमें बड़ोतरी देखना को मिली है तो इसका मतलब यह है कि जो प्रदसन है company का वो लगातार अच्छा हो रहा है और जिस तरह से उनकी order book मजबूत है यह stock बहुत तेजी सा आगे बढ़ेगा और आप देख लो उधारन IRCTC का IPO जब आया था प्राइस 300 के थी आज वो 4,000 तक stock चला गया है तो ऐसे ही तेजी आपको IRCTC में देखना को मिलेगी यहाँ पे आपको loss की कोई संभावना नहीं है क्योंकि company बहुत भहिंकर profit के साथ में इसी वज़े से यहाँ पे अगर आपने investment करते हो तो आपको loss बहुत कम होने की संभावना लेकिन profit bumper होने की संभावना बिल्कुल आपको निवेश करना चीए अगर पीछले हम 2018 से इसके प्रदर्शन को देखे तो लगादार इनका प्रदर्शन बहुत अच्छा हो रहा है बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है company 2018 की अगर बात करें तो company का जो revenue था वो 9.27,000 को रुपीज का था और company को profit हुआ था 2.05,000 को रुपीज का इनका revenue 13.42,000 को रुपीज तक पौच गया और इनका profit 3.19,000 को रुपीज का हो गया अब 2020 में इनका revenue हो बढ़कर हो गया है 15.77,000 को रुपीज का और इनका profit पौच चुका है 4.42,000 को रुपीज का है और इसके sector का P 27.86 है, PB ratio 0.83 है, sector का PB 2.36 है, company ने 4.60% का dividend दिया सांदार जबकि sector का dividend जो आता है वो सिर्फ मात्र 0.54% आता है अगर हम इसके pivot level की बात करें, गिरावट में देखे, तो 22.68 का अगर नीचे गिरेगा तो फिर 22.52 तक जा सकता है और थर्ड जो support है वो 22.33 का है लेकिन उपर की दर्व stock के remove करेगा, तो जो target है वो है 23.03 का, second target है 23.22 का और थर्ड target है इसका 23.38 का तो सबसे अची बात यह है कि इसने अपने सारे target आज हिट किये, इससे एक बात समझ में आ रही है कि stock bullish zone में चला गया है और बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा और आपके investment को कई गुणा बढ़ा देगा, बिल्कुल आपको निवेश करना चीए, यह जिस तरह से अब महुल बना है, बहुत तेजी से आगे बढ़ने के लिए तयार हो चुका है और आपके investment को कई गुणा बढ़ा सकता है चलते हैं हम Indian Railway Catering and Tourism Corporation Limited की तरफ यानि IRCTC की तरफ श्टॉक ओपन हुआ 3777 पर, high बनाई है 3821 की और low है 3733 का और अंत में 3794 पर करीब 0.12% डाउन पर closing दिया है तो कोई बड़ी तेजी नहीं है या फिर बड़ी गिरावट नहीं है फ्लैट closing ही है परन्तु stock अब काफी जादा दोडने के बाद थोड़ा से correction के mode में आया हुआ है यहाँ पर rest कर रहा है stock यह समझ लो आप इसका 1290 का 52 week का low था और 4090 इसका 52 week का ही है काफी अच्छा stock ने परदसन किया है अगर हम इसके volume कर दालिस करें तो पिछले एक मेने पहले इसका 54 lakh का volume था वन बीक पहले 34 lakh का volume था कल इसका 30 lakh का volume था आज 17 lakh का volume था तो volume में कुछ कमी देखने को मिल रही है और इंडियन रेलवे की तरब से इसकी date डिकलेर कर दी की है IRCTC की split की तो company अपनी बड़ी हुई share price के कारण अपने share को split करने जा रही है यानि जो फिलाल जो stock की face value जो share की है वो 10 रुपीच की है तो उसको अब 2 रुपे करने जा रही है company यानि अब जो share होंगे उसके 5 भाग किया जाएंगे आपको एक share के बदले में 5 share दिये जाएंगे और इसकी date है वो है 29 October तो 29 October 2021 को आपके account में ये share एक के बदले आपको 5 दिये जाएंगे और इसकी price नीचे आ जाएगी और फिर वापस बड़ी तेजी से बढ़ने की इसकी समवाना हो जाएगी फिलाल जो stock की price है वो इसके IPO price से 10 गुना उपर है यानि आप देख लो कि 320 में IPO कमपनी ने दिया था अभी फिलाल जो price है वो 3790 है तो 2 साल के अंदर जबरदस return मिला है सारे investor को इसने माला मल किया stock ने जबरदस return दिया है और आगे अब फिर से positive समवाना बन जाएगी जब इसको split किया जाएगा क्योंकि railway की ये कंपनिया लगाता dividend के दम पर ही आपको माला माल कर सकती है और जिस तरह से इसकी price में बढ़तरी हुई है वो तो आपके लिए एक प्रगार से बड़ा bonus चावित हो गई है कंपनी जिस तरह से अपने कारोबार को बढ़ा रही है लगातर अपने food plunge नए ने open कर रही है उससे लग रहा है यह आने वाले समय स्टोक बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा क्यों कंपनी की profit बढ़ने की समभवना साथ में जो सरकार ने दुसरी जो कंपनिया है उनके विले की भी समभवनाय तलास नहीं शुरू कर दिया तो उससे भी आगे इस स्टोक के अंदर तेजी का महल बना लाजमी है एक बार हम इसके pivot level को भी चेक कर लेते है यहां से अगर स्टोक स्लिप होता है तो 3757 पर इसका फर्स सपोर्ट है सेकेंड सपोर्ट जो निकल के आ रहा है 3757 का है और जो थर्ड सपोर्ट है वो है 3654 का तो फिलाल गिरावट में यह 3600 के आसपा जा सकता है उपर की तरह मोग करने पर जो टार्गेट निकल के आ रहा है वो है 3859 का सेकेंड जो टार्गेट है वो है 3921 का और थर्ट आर्गनिस का 3962 का है तो फिलाल इस्टोक आपको करीब 3600 से 4000 के बीच में ट्रेड करता हो दिखाई दे सकता है परन्तु बहुत जल इस्टोक बड़ी तेजी के साथ आगे बढ़ सकता है क्योंकि कमपनी का कारूबाल लगातर बढ़ रहा है यह इस्टोक में आपको निवेस करना चीए परन्तु आप चाहे तो थोड़ा सा वेट कर सकते हैं काफी तेजी बन चुकी है 3500 के आसपास आपको खरिदारी इसमें करने की सला दी जा सकती है फ्रेंड्स लेकिन दोनों इस्टोक में आपको निवेस करना चीए लॉंग टर्म के लिए आपको मला मल करने के लिए तैयार एस्टोक बिल्कुल आपको बहुत अच्छा रिटन देगे लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्मेंट करने से पहले अपने फाइनेस एडवेजिस एक बाइडवेज ले या अपना खुद का रिसर्च करें क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशन प्रपच के लिए ही बनाएं वीडियो पसन आए तो लाइक शेर जुरू कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए थैंक यू फ्रेंड